उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा नारी सुरक्षा एवं सशक्तिकरण जागरूकता सप्ताह मनाया जा रहा है। वहीं दूसरी ओर प्रदेश में रहने वाली महिलाओं के साथ रेप और हत्या जैसी घटनाएँ रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। ताजा मामला मुजफ्फरनगर का है, जहाँ 22 वर्षीय युवती का अज्ञात शव मिलने से हड़कंप मच गया है। आशंका जताई जा रही है कि युवती की गला रेत कर हत्या करने के बाद शव को नदी में फेंक दिया। दरअसल मामला बुढ़ाना कोतवाली क्षेत्र के चंदेड़ी गाँव स्थित हिंडन नदी का है, जहाँ रविवार को दोपहर को कुछ किसानों ने पुलिस को सूचना दी कि अज्ञात युवती का शव नदी में पड़ा हुआ है, जिसके बाद सूचना मिलते ही भारी पुलिस फोर्स मौके पर पहुँची और शव को हिंडन नदी से बाहर निकालकर अज्ञात शव की पहचान करने के प्रयास किए, लेकिन शव की पहचान नहीं हो पाई। जिसके बाद पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजकर मामले की जाँच शुरू कर दी। बताया जा रहा है कि 22 वर्षीय अज्ञात युवती का गला रेत कर हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद कातिलों ने शव को छुपाने के लिए हिंडन नदी को अपना निशाना बनाया और शव पर कुंतलों मिट्टी बंद कर नदी में फेंक दिया। इस मामले में पुलिस का कहना है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही कुछ कहा जा सकता है।
हमको खेत में काम करने के लिए आए हुए थे। हमको बदबू आई तो हमने देखा नदी में तो एक लाश दिखाई दी, इसलिए हमने पुलिस को तुरंत सौ नंबर पर फ़ोन किया। उसके बाद पुलिस आई, उन्होंने सबको निकाला और निकाल कर उसकी शिनाख्त तो इसका देखा लड़की का शव था। इसकी छाती पर मिट्टी बंधी हुई निकली।
हिंडन नदी में एक महिला की बॉडी मिली है, जिसके यहाँ खेत पर काम करने लोग आए थे, उन्होंने देखा, सौ नंबर पर सूचना दी, हम लोग आए, देखा, थाने को बताया। तो इस महिला का गला कटने की आशंका है और इसके उस पर पेट पे, छाती पे कपड़े से मिट्टी में बाँध के इसको डाला हुआ था। नहीं, अभी तक युवती की कोई पहचान नहीं हो पाई है और पोस्टमार्टम के लिए भेजा जा रहा है, शिनाख्त कराई जाएगी।
मुजफ्फरनगर से सचिन त्यागी की रिपोर्ट।